गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का Crazy GkTrick के Daily Current Affairs की सीरीज में स्वागत है। तो आइए शुरू करते हैं आज के सेशन को। 31 अगस्त के सभी करंट अफेयर को यहां पर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड तक वीडियो को देखिए, ध्यान से एक एक फैक्ट और एक एक क्वेश्चन को सुनिएगा। मुझे आज थोड़ी सी सर्दी है, गला बैठा हुआ है, तो समझिएगा मैं क्या बोल रहा हूं। आराम से देखिए, सारे फैक्ट समझ में आएंगे, सारा डेटा समझ में आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और पीडीएफ आपको कहां मिलेगी? Crazy GkTrick के application पर, वहां से आप कलेक्ट कर लीजिए। आइए देखते हैं, मंथ का लास्ट डे है 31 अगस्त। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट उपलब्धि से है। पेरिस पैरालंपिक 2024 में अवनी लेखरा ने किस शूटिंग इवेंट की किस कैटेगरी में स्वर्ण पदक अपने नाम किया? तो अवनी लेखरा की बात करें, जिन्होंने शूटिंग में देखिए गोल्ड जीता है, इन्होंने जो गोल्ड जीता है वो 10 metre air rifle standing S H one category में अपने नाम किया। आंसर हो जाएगा आंसर बी। अवनी लेखरा, आपको पता है टोक्यो ओलंपिक में भी ये भारत के लिए गोल्ड लेकर आई थी अवनी लेखरा। तो पेरिस पैरालंपिक की शुरुआत हो चुकी है फ्रांस के पेरिस में, आप सभी को पता है। यहां पर भारत की शूटिंग खिलाड़ी अवनी लेखरा ने शूटिंग के 10 metre air rifle standing S H one category में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। देखिए, यह पेरिस पैरालंपिक 2024 का भारत का पहला गोल्ड है। देखिए, ये जो इवेंट हुआ है कौन सा, 10 metre air rifle standing S H one category, इसका गोल्ड हमने जीता, अवनी लेखरा लेकर आई है। और इसका ब्रॉन्ज मेडल भी इंडिया की ही मोना अग्रवाल ने अपने नाम किया। सिल्वर की बात करें तो ये यूनरी ली ने अपने नाम किया, जो कि दक्षिण कोरिया की शूटिंग खिलाड़ी है। ओके, पैरालंपिक में दो गोल्ड जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी बनी है कौन? अवनी लेखरा। 2020 के टोक्यो पैरालंपिक में 10 metre air rifle standing S H one category, same category में उस वक्त भी ये भारत के लिए गोल्ड मेडल लेकर आई थी। और 50 metre rifle three position S H one category में इन्होंने भारत के लिए टोक्यो पैरालंपिक में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया था। ठीक है, तो टोक्यो पैरालंपिक में इन्होंने दो मेडल अपने नाम किए थे और अब तीसरा मेडल जीता है इन्होंने गोल्ड मेडल शूटिंग में। कहां पर? 10 metre air rifle standing S H one category में। ठीक है, एस एच वन कैटेगरी ये कंफ्यूज कर सकती है कि ये कैटेगरी क्या होती है। तो देखिए, पैरालंपिक फिजिकली चैलेंज्ड जो एथलीट होते हैं उनके लिए होता है। तो एस एच वन कैटेगरी की बात करें तो उन एथलीट को इसमें शामिल किया जाता है जिनका कमर के नीचे का जो हिस्सा है वो मतलब या तो वीक है या फिर काम नहीं कर पा रहा है। तो अवनी लेखरा को आप देखेंगे तो ये भी व्हील चेयर पर चलती है, तो एस एच वन कैटेगरी में ये शूटिंग खिलाड़ी है भारत की। ठीक है ना। देखिए, अवनी लेखरा राजस्थान से बिलोंग करती है। खेलों के क्षेत्र में इनके योगदान के लिए खेल रत्न अवार्ड Avani लेखरा को 2021 में दिया गया था और इन्हें पद्मश्री दिया गया 2022 में। अब इन्होंने पेरिस पैरालंपिक में गोल्ड अपने नाम किया है, ठीक है। ओके, सेकेंड क्वेश्चन, 30 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में Vadhavan Port Project की आधारशिला रखी है? तो Vadhavan Port Project की बात करें, पहले भी हम इसको डिस्कस कर चुके हैं, ये कहां बनाया जा रहा है? भारत के महाराष्ट्र राज्य में। ओके, भारत के महाराष्ट्र राज्य में एक डीप वाटर पोर्ट का निर्माण किया जा रहा है, जिसकी आधारशिला भारत के पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा हाल ही में रखी गई है महाराष्ट्र में। देखिए, महाराष्ट्र के पालघर डिस्ट्रिक्ट में Vadhavan Port Project की आधारशिला रखी भारत के पीएम ने आज 30 अगस्त को। Vadhavan Port Project की टोटल कॉस्ट देखें तो ये ऑलमोस्ट छिहत्तर हजार करोड़ रुपए का एक पूरा प्रोजेक्ट है, ठीक है ना। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट अथॉरिटी और महाराष्ट्र मैरीटाइम बोर्ड, इन्होंने मिलकर Vadhavan Port Project लिमिटेड का निर्माण किया, जो कि वधावन पोर्ट का निर्माण कर रही है। ये एजेंसी कर रही है, जो कि दो अलग-अलग अथॉरिटी ने मिलकर बनाई है। टोटल कॉस्ट कितनी? छिहत्तर हजार करोड़ रुपए, ठीक है। यह पोर्ट सागर मला प्रोजेक्ट के तहत विकसित किया जा रहा है। सागर मला प्रोजेक्ट को मैं आपको बाद में समझाऊंगा, अभी इतना याद कर लो कि बंदरगाह का निर्माण दो फेज में किया जाएगा वधावन पोर्ट का। पहला फेज 2029 में कंप्लीट हो जाएगा और दूसरा फेज कंप्लीट होगा दो हज़ार उनचालीस में, ठीक है। भारत का तेरहवां मेजर पोर्ट बनने वाला है वधावन पोर्ट, ठीक है। और यह भारत का पहला ऑफशोर पोर्ट होगा। अब आएगा कंफ्यूजन, ऑफशोर ऑफशोर पोर्ट क्या? तो अपतटीय बंदरगाह का मतलब होता है जो कि मेन जो लैंड एरिया है, है ना, समुद्र से लगा हुआ, उससे दूर समुद्र में जिसका निर्माण किया जाता है, मतलब मुख्य भूमि से दूर समुद्र में आर्टिफिशियली इसका निर्माण किया जाता है, ठीक है ना। समुद्र के बीच में इस तरह से इसे डिजाइन किया जाता है कि गहरे पानी में, डीप वाटर में ही जहाज और तेल के टैंकर सीधे वहां पर, वहां पर आकर लोडिंग और अनलोडिंग कर सकते हैं <coughs> किसी भी सामान की। तो यह होता है ऑफशोर पोर्ट, जो कि भारत का पहला होगा कौन? वधावन पोर्ट, ठीक है। उद्देश्य क्या है भाई, ऑब्जेक्टिव क्या है? तो एक तो लॉजिस्टिक एफिशिएंसी बढ़ेगी, बंदरगाह दूसरे बंदरगाहों की तुलना में पोर्ट जो है शिप को सीधे समुद्र में ही माल उतारने की परमिशन देता है, सुविधा देता है, ठीक है। जो समुद्री पॉल्यूशन उसको कम करने में मदद मिलेगी, कमर्शियल फैसिलिटी बढ़ेगी इंडिया में, ओके, जिसमें इकोनॉमी में इंडिया को भी बूम मिलेगा, ठीक है, ऑफशोर पोर्ट के कारण। सागरमाला प्रोजेक्ट की यहां पर बात करें तो बंदरगाहों का आधुनिकीकरण करना, पोर्ट को मॉडर्नाइजेशन करना पोर्ट का और नए पोर्ट का डेवलपमेंट सागरमाला प्रोजेक्ट का मुख्य उद्देश्य है। 2015 में यह प्रोजेक्ट शुरू किया गया था भारत में।
पोर्ट कनेक्टिविटी में वृद्धि करना, पोर्ट बेस्ड इंडस्ट्रियलाइजेशन करना, इंडस्ट्रियल एरियाज वहां पर बढ़ाना, कोस्टल कम्युनिटी डेवलपमेंट करना और इसके अलावा कोस्टल शिपिंग और इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्टेशन को बढ़ावा देना, यह मुख्य उद्देश्य है सागरमाला प्रोग्राम का। 2015 में शुरू किया गया था। बस इतना समझ लो कि बंदरगाहों के आधुनिकीकरण से संबंधित है। इसी के तहत भारत में तेरहवां मेजर पोर्ट बनेगा वधावन पोर्ट, कहां पर? महाराष्ट्र में। वैसे भारत में पहले से ही 12 मेजर पोर्ट हमें देखने को मिलते हैं जो बड़े, अंडमान निकोबार पर भी तेरहवां है, लेकिन बड़े अगर हम देखें तो मुख्य लैंड भूमि में कांडला पोर्ट गुजरात में, न्हावा शेवा और जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के नाम से जाना जाता है महाराष्ट्र में, मारमुगांव पोर्ट गोवा में देखने को मिलता है, new Mangalore port Karnataka, Kochi port Kerala, इधर आते हैं तो तुतिकोरिन पोर्ट तमिलनाडु और चेन्नई और एन्नौर पोर्ट के नाम से देखने को मिलता है तमिलनाडु में एन्नौर पोर्ट। विशाखापट्टनम पोर्ट देखने को मिलेगा आंध्र प्रदेश में, पारादीप पोर्ट देखने को मिलेगा ओडिशा में और पश्चिम बंगाल में कोलकाता पोर्ट जिसे हल्दिया पोर्ट भी कहा जाता है। तो ये 12 मेजर पोर्ट हमें इंडिया में वर्तमान में देखने को मिलते हैं मुख्य लैंड एरिया में। अब तेरहवां बनेगा कौन? वधावन पोर्ट, कहां पर? महाराष्ट्र में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ने से पहले Offer of the Day आपको बता देता हूं फ्रेंड्स। आप सभी के लिए मैराथन पैकेज अवेलेबल है जहां पर सभी मैराथन करंट अफेयर की पीडीएफ आपको सिंगल कोर्स में मिल जाएगी ओनली 29 रुपीज में। संडे को आपकी मैराथन क्लास आने वाली है, सेवन मंथ मैराथन क्लास से। मॉर्निंग में आठ या नौ बजे की शेड्यूल होगी, प्रीमियर में आपको दिख जाएगा। आप सभी को वो जरूर देखना है, जितने भी स्टूडेंट देखते हैं मुझे, मेरे करंट अफेयर के जितने भी स्टूडेंट हैं वो संडे को ऑलमोस्ट साढ़े तीन घंटे के आसपास का टाइम ड्यूरेशन है उस मैराथन का, आप आराम से उसको देखिए। 600 प्लस एमसीक्यू आपके वहां पर तैयार हो जाएंगे संडे को, मतलब कल। ठीक है, तो मॉर्निंग में आठ या नौ बजे वो शेड्यूल हो जाएगी, टाइम आपको पता चल जाएगा, इवनिंग तक देख लेना आज, और उसको सुबह आपको सभी को एक साथ देखना है पूरी मैराथन। ठीक है, और उसकी पीडीएफ भी आपको यहीं पर मिल जाएगी, काफी नॉमिनल चार्जेस में आपको काफी सारी पीडीएफ यहाँ पर देखने को मिलती है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है उसका, वहां पर जाकर आप अवेल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय खेल दिवस पर रिटायर्ड स्पोर्ट्स पर्सन के लिए कौन सा प्रोग्राम लॉन्च किया गया? तो राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया गया था? 29 अगस्त को, मेजर ध्यानचंद, कल हमने बात की थी। इस अवसर पर रिटायर जो स्पोर्ट्स पर्सन है उनके लिए एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, RESET Program. कौन सा? RESET Program. ठीक है, देखिए सेंट्रल यूथ अफेयर्स और स्पोर्ट्स मिनिस्टर है भारत के डॉक्टर मनसुख मंडाविया। इन्होंने नेशनल स्पोर्ट्स डे के उपलक्ष्य में जो रिटायर स्पोर्ट्स पर्सन है उनके लिए RESET Program को लॉन्च किया है। ठीक है, किया क्या जाएगा? तो देखिए, जितने भी एथलीट है भारत के जो कि स्पोर्ट्स से रिटायर हो चुके हैं, उन सभी की जिनकी आयु 20 से 50 वर्ष के बीच में, उनको sports organisation, sports competition, training camps और अदर लीग्स में इंटर्नशिप प्रदान की जाएगी, ठीक है। और उसके बाद जब उनकी इंटर्नशिप हो जाती है तो उसके बाद उनको प्लेसमेंट में सहायता दी जाएगी, उद्यमशीलता में या एंटरप्रेन्योरशिप में उनकी मदद की जाएगी, ठीक है, कोच बनने में उनकी मदद की जाएगी। तो इस तरीके से देश के लिए खेलने वाले और राष्ट्र का मान बढ़ाने वाले जितने भी रिटायर प्लेयर हैं उनको सशक्त बनाना मुख्य उद्देश्य है RESET Program का, जिसे हाल ही में नेशनल स्पोर्ट्स डे पर लॉन्च किया गया। आगे बढ़ेंगे। Eighth women hockey Asia champions trophy 2024 का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो eighth women hockey Asian championship trophy इसका आयोजन किया जाने वाला है 2024 में भारत के बिहार राज्य में, ठीक है। हॉकी एशियन चैंपियनशिप है विमेन्स के लिए, आठवां संस्करण है इस साल। हॉकी इंडिया ने इसकी घोषणा की है कि भैया आठवां women's hockey Asian champions trophy 2024 Bihar के राजगीर में आयोजित की जाएगी। कब से कब तक? तो नवंबर मंथ में यह आयोजित होगी, 11 नवंबर से लेकर 20 नवंबर तक। आठवां एडिशन है, याद रखिएगा। 2023 में सातवां एडिशन खेला गया था इसका, women's hockey Asian champions trophy का आयोजन हुआ था भारत के झारखंड के रांची में, और इसमें विनर इंडिया की ही हॉकी विमेन टीम रही थी, ठीक है। अब 2024 में इसका आठवां एडिशन कहां आयोजित किया जाएगा? बिहार के राजगीर में। सबसे पहली बार women's hockey Asian champions trophy की शुरुआत की गई थी 2010 में। एशिया के देश की विमेंस हॉकी टीम यहां पर पार्टिसिपेट करती है। एशियन हॉकी फेडरेशन इसका आयोजन करवाने वाली जिम्मेदार संस्था है। तो आठवां women's hockey Asian champions trophy 2024 कहां आयोजित होगी? बिहार। 2023 में कहां हुई थी? झारखंड के रांची में। Project Seabird का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? हाल ही में Project Seabird का महानिदेशक नियुक्त किया गया है वाइस एडमिरल राजेश धनखड़ को। वाइस एडमिरल राजेश धनखड़। देखिए सी बर्ड समझ रहे हो आप, मतलब समुद्र का पक्षी। समुद्री सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए एक प्रोजेक्ट है, मैं बताऊंगा आगे कि क्या है। अभी ये समझो कि इसका डायरेक्टर जनरल कौन, वाइस एडमिरल राजेश धनखड़। यहां पर आप इनकी इमेज देखिए। देखिए डायरेक्टर जनरल बने हैं Project Seabird के वाइस एडमिरल राजेश धनखड़, ठीक है ना। इन्हें तरुण सोबती के स्थान पर नियुक्त किया गया। अभी तक vice admiral Tarun Sobti project sea bird के डायरेक्टर जनरल थे, इनके स्थान पर अब बने वाइस एडमिरल राजेश धनखड़। देखिए राजेश राजेश धनखड़ को कारवार नेवल बेस पर चल रही जितनी भी एक्टिविटी है, स्पेशली डिफेंस इंफ्रास्ट्रक्चर जो प्रोजेक्ट है भारत का, कारवार नेवल बेस पर, उसके रखरखाव की जिम्मेदारी अब इनके पास होगी, डायरेक्टर जनरल के पास। जब तक आपको Project Seabird नहीं समझ में आएगा, आपको ना तो कारवार नेवल बेस समझ में आने वाला है और ना ही आपको समझ में आने वाला है कि वाइस एडमिरल राजेश धनखड़ का काम क्या है। तो देखिए, Project Seabird को समझो। Project Seabird इंडियन नेवी की एक योजना है। इसका उद्देश्य है कि मॉडर्न और पावरफुल नेवल बेस का भारत में निर्माण करना कोस्टल एरिया में, पश्चिमी तटों पर। इसी के तहत ऑब्वियस सी बात है भैया, इंडियन नेवी की क्षमताओं को मजबूती मिलेगी, है ना, नेशनल सिक्योरिटी को बढ़ाने में मदद मिलेगी। तो इसी Project Seabird के तहत एक बेस बनाया जा रहा है कर्नाटक में, कारवार नेवल बेस। अब जो Project Seabird के डायरेक्टर जनरल होंगे भैया, ऑब्वियस सी बात है कि वो Project Seabird के तहत जो नेवल बेस बनेंगे उनका रखरखाव के लिए जिम्मेदार होंगे। और अभी बन रहा है कर्नाटक में कारवार नेवल बेस, तो अब इसके रखरखाव के लिए जिम्मेदार कौन? वाइस एडमिरल राजेश धनखड़। ठीक है, आ, अगर हम Project Seabird की बात करते हैं तो 1995 में इसकी शुरुआत की गई थी। पहला फेज कंप्लीट हुआ था 2005 में और अब दूसरा फेज इसका कंप्लीट होगा 2025 में। पूरा होने के बाद कारवार नेवल स्टेशन जो कर्नाटक में देश का सबसे बड़ा नेवल बेस बनने वाला है। ठीक है, समुद्री एरिया की रक्षा यहां से इंडियन नेवी कर पाएगी। Global Fintech Fest 2024 का आयोजन किस राज्य में किया गया? Global Fintech Fest इसका आयोजन किया गया है महाराष्ट्र के मुंबई में। फिनटेक समझते क्या होता है? फिनटेक को आप फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी के रूप में भी देख सकते हैं। फाइनेंशियल एक्टिविटी को बढ़ाने के लिए जो हम पेटीएम, गूगल पे करते हैं ना, बैंकिंग सेवाओं का यूज करते हैं मोबाइल से, तो वो क्या है? फिनटेक उसको बोल सकते हैं, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी बोल सकते हैं। तो इसी विषय में Global Fintech Fest 2024 का आयोजन किया गया महाराष्ट्र के मुंबई में। ठीक है, 30 अगस्त को भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने मुंबई में Global Fintech Fest 2024 को संबोधित किया। काफी सारी जानकारी अभी पीएम ने शेयर की है, भारत की जो उपलब्धियां है उनके बारे में बताया है। जैसे पीएम ने बताया कि इंडियन फिनटेक सेक्टर में लगभग 31 बिलियन डॉलर का निवेश हुआ है भारत में अभी तक। ठीक है, फिनटेक स्टार्टअप की संख्या 500% बढ़ी है 2024 तक। पिछले 10 वर्षों में फिनटेक स्पेस में 31 बिलियन डॉलर से अधिक का निवेश हुआ है। ये पहली लाइन ही रिपीट है। ठीक है, भारत में ब्रॉडबैंड यूजर जो कि 60 मिलियन तक थे, वो उनकी संख्या 940 मिलियन हो गई है 2024 तक। ठीक है, डिजिटल परिवर्तन को दर्शाती है।
यह संख्या। तो Global Fintech Fest आपको समझ में आ गया भाई इसका उद्देश्य क्या है? फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी के क्षेत्र को बढ़ावा देना फिनटेक फेस्ट या Global Fintech Fest का मुख्य उद्देश्य है। ओके, मॉडर्न टेक्नोलॉजी का उपयोग करके फाइनेंशियल सर्विस को अधिक एक्सेसिबल, फास्ट और इफेक्टिव बनाना ग्लोबल फिनटेक फिनटेक फेस्ट का मुख्य उद्देश्य। आयोजन किया गया महाराष्ट्र के मुंबई में। उद्देश्य आपको पता चल ही गया है और मैं आपको बता ही चुका हूं कैसे इसका यूज किया जाता है। चलिए, मूडीज रेटिंग ने फाइनेंशियल ईयर 2024 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि दर का अनुमान, जीडीपी ग्रोथ का अनुमान 6.8% से बढ़ाकर कितना किया है? तो मूडीज एक संस्था है, रेटिंग देती है इकोनॉमी को, वर्ल्ड की इकोनॉमी को, तो अलग-अलग देशों की इकोनॉमी के बारे में। इसमें फाइनेंशियल ईयर 2024 के लिए भारत की जो जीडीपी ग्रोथ का अनुमान इसका पहले 6.8% था, उसको इसने बढ़ाकर 7.2% किया है 2024 के लिए। ठीक है, पहला अनुमान कितना था? 6.8%, अब इसे बढ़ाकर 7.2% कर दिया गया। साथ ही 2025 में भारत की इकोनॉमिक ग्रेट ग्रोथ रेट का अनुमान जो पहले इसने 6.4% लगाया था, उसको बढ़ाकर भी इसने 6.6% किया। इसने बताया कि भैया एग्रीकल्चर प्रोडक्ट में सुधार की संभावना भारत में बढ़ी है, ग्रामीण मांग में सुधार हुआ है, जिससे इंडिया की इकोनॉमी अब थोड़ी और ग्रोथ कर सकती। तो मूडीज रेटिंग ने बताया कि 2024 में भारत की जीडीपी ग्रोथ कितनी रहने का अनुमान है, इकोनॉमिक ग्रोथ रेट 7.2%। पहले ही अनुमान कितना था? 6.8% का। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने कार्यस्थल पर महिलाओं की सुरक्षा बढ़ाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो महिला और बाल विकास मंत्रालय, ministry of women and child development, इन्होंने वर्क प्लेस पर जो विमेन, जो हैरेसमेंट होता है, है ना, जो महिलाओं के खिलाफ कोई भी हिंसा, किसी भी प्रकार का हैरेसमेंट, उसको कम करने के लिए और महिलाओं की सुरक्षा बढ़ाने के लिए SHe-Box Portal को हाल ही में लॉन्च किया। किसको? SHe-Box Portal. ठीक है, तो central women and child development minister Annapurna Devi है वर्तमान में। इन्होंने वर्क प्लेस पर विमेन्स की सिक्योरिटी बढ़ाने के लिए SHe-Box Portal को लॉन्च किया है। देखिए, SHe-Box Portal की बात करें ना, तो यहां पर सेक्सुअल हैरेसमेंट से इसका मतलब है, शी मतलब औरत नहीं है, सेक्सुअल हैरेसमेंट बॉक्स पोर्टल। ठीक है, सेक्सुअल हैरेसमेंट की शिकायत सुनना, मैनेजमेंट करना और भैया उसके लिए अंतिम रूप से एक्शन लेना मुख्य उद्देश्य है SHe-Box Portal का। यह पोर्टल महिलाओं की कंप्लेंट को दर्ज करेगा, डायरेक्टली आप कर सकते हो पोर्टल से। शिकायत की स्थिति को ट्रैक करने की सुविधा रहेगी, शिकायतों का समय पर सेटलमेंट एश्योर्ड किया जाएगा।
और फिर आगे की कार्रवाई की जाएगी। शिकायतों की निगरानी के लिए एक नोडल ऑफिसर अपॉइंट किया जाएगा और महिलाओं की शिकायतों का फाइनली एक्शन लिया जाएगा और फिर जो भी कानूनी प्रावधान आगे पोर्टल में जिन भी एजेंसीज, चाहे वो पुलिस हो या फिर अदर कोई एजेंसी हो कानूनन रूप से, उनको ऐड किया जाएगा कि वो एक्शन ले। तो इस बॉक्स को पर्टिकुलर नाम दिया गया SHe-Box Portal, महिलाओं की सुरक्षा वर्क प्लेस पर की जाए, इसके लिए हाल ही में लॉन्च किया गया। आगे आइए, किस राज्य सरकार ने प्राकृतिक आपदा के कारण राज्य को प्राकृतिक आपदा क्षेत्र घोषित किया है? तो नेचुरल डिजास्टर एरिया हाल ही में घोषित किया है अपने राज्य को भारत के त्रिपुरा राज्य ने। नेचुरल डिजास्टर एरिया अनाउंस कर दिया है इसने त्रिपुरा को, त्रिपुरा की गवर्नमेंट ने, क्योंकि त्रिपुरा में हाल ही में एक बाढ़ आई थी, बाढ़ और भूस्खलन के कारण यहां पर पंद्रह हजार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। फ्लड, लैंडस्लाइड, इसके कारण काफी नुकसान हुआ है त्रिपुरा को। तो त्रिपुरा गवर्नमेंट ने अपने यहाँ के एरिया को नेचुरल डिजास्टर जोन घोषित किया। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन देखिए, Food Safety and Standard Authority of India, जिसे फसई के नाम से जाना जाता है, इसके वर्तमान में सीईओ कौन है? तो फसई के सीईओ की बात करें तो ये गंजम कमलावी राव है। आंसर डी, गंजम कमलावी राव वर्तमान में फसई के सीईओ के पद पर है। अभी सुर्खियों में क्यों है? अभी सुर्खियों में इसलिए है क्योंकि गंजम कमलावी राव का कार्यकाल फसई के सीईओ के रूप में एक साल के लिए बढ़ाया गया है। वैसे ये दूसरी बार है जब गंजम कमलावी राव का कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ाया गया, क्योंकि लास्ट ईयर भी एक साल के लिए इनका कार्यकाल बढ़ाया गया था, अभी खत्म होता तो अब एक साल और बढ़ा दिया गया। गंजम कमलावी राव ने फसई के सीईओ के रूप में ज्वाइन किया था दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार एक साल के लिए ज्वाइन हुए थे। उन्नीस सौ नब्बे बैच के आईएएस ऑफिसर हैं गंजम कमलावी राव। ठीक है, दो हज़ार बाईस में इन्होंने सीईओ का पद ज्वाइन किया फसई में। दो हज़ार तेईस में खत्म होता, एक साल का कार्यकाल था, लेकिन दो हज़ार तेईस में फिर इनको एक साल का अप्रूवल दिया गया, कार्यकाल बढ़ाया गया और अब दो हज़ार चौबीस में फिर कार्यकाल बढ़ाया। ठीक है, तो फसई के सीईओ के रूप में यह अभी सुर्खियों में है, याद रखिएगा। यहां पर हमने इकतीस अगस्त के सभी करंट अफेयर को डिटेल में समझा। I hope एक एक फैक्ट आपको समझ में आया होगा, एक एक डिटेल आपको समझ में आई होगी। अब हम बात करते हैं लास्ट डे के करंट अफेयर के रिवीजन की। आंसर लेंगे फटाफट, एमसीक्यू फॉर्म में डिस्कस करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। सीआईएसएफ के डायरेक्टर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो सीआईएसएफ के डायरेक्टर जनरल कौन है? राजविंदर सिंह भट्टी। आंसर हो जाएगा आंसर सी।
29 अगस्त को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आईएनएस, राजनाथ सिंह ने आईएनएस अरिघाट को लॉन्च किया है। आईएनएस अरिघाट क्या है? तो यह परमाणु शक्ति से संचालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी है, आईएनएस परिघाट। Answer D. 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस किसकी जयंती पर मनाया जाता है? तो मेजर ध्यानचंद्र, हॉकी के जादूगर, इनकी जयंती पर। निम्नलिखित में से किसे नैस्कॉम का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो नैस्कॉम के अध्यक्ष बनी है सिंधु गंगाधरन। अगस्त 2024 में जारी की गई हुरून इंडिया रिच लिस्ट 2024 के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो हुरून इंडिया रिच लिस्ट 2024 के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति की बात की गई है, कौन है भाई? तो ये है गौतम अडानी। आंसर हो जाएगा आंसर बी। फतेह मोहजे रानी को किस देश की पहली महिला गवर्नमेंट स्पोक पर्सन बनाया गया? तो ये बनी है ईरान की पहली महिला गवर्नमेंट स्पोक पर्सन फतेह मोहजे रानी। निम्न में से किसने इकसठवीं राष्ट्रीय ओपन शतरंज चैंपियनशिप जीती है? कर्थित वेंकट रमन ने। दलजीत सिंह चौधरी को किस अर्धसैनिक बल का डायरेक्टर जनरल बनाया गया? तो इन्हें डायरेक्टर जनरल बनाया गया बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, मतलब सीमा सुरक्षा बल का। आगे चर्चा मेरा चांदीपुरा वायरस पहली बार भारत के किस राज्य में मिला था? तो चांदीपुरा वायरस भारत में सबसे पहली बार मिला था कहां पर? महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के चांदीपुरा में। लास्ट क्वेश्चन क्या था? तेगबीर सिंह माउंट किलीमंजारो पर चढ़ने वाले सबसे कम उम्र के एशियाई बने। माउंट किलीमंजारो किस देश में स्थित है? तो माउंट किलीमंजारो देखने को मिलेगी अफ्रीकी देश तंजानिया में, जो कि अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी है। तो ये सारे करंट अफेयर लास्ट सेशन में हमने डिटेल में समझे थे। यहां पर आंसर एक बार देख लिए। अब क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर ले लेते हैं लास्ट डे के। विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय समुद्री अभ्यास कौन सा है? तो वर्ल्ड का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय समुद्री अभ्यास देखने को मिलता है रिम्पेक, जो कि हवाई द्वीप पर यूएसए ने आयोजित करवाया था। चर्चा में रहा अहोम मोइदम किस राज्य में स्थित है? यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज बना है अहोम मोइदम 2024 में। यह असम राज्य में स्थित है, है ना। वहां के जो अहोम साम्राज्य, उनके राज परिवार के लोगों की कब्र टाइप है अहोम मोइदम असम में। पार्वती कालीसिंध चंबल लिंक प्रोजेक्ट के लिए किन दो राज्यों के मध्य में समझौता हुआ है? तो पार्वती कालीसिंध और चंबल लिंक प्रोजेक्ट के लिए समझौता हुआ है एमपी और राजस्थान में, क्योंकि ये नदियां एमपी और राजस्थान में बहती। आंसर मिल गए। अब आज के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे.
चेंजिंग इंडिया किसकी ऑटोबायोग्राफी है, किसकी आत्मकथा है? अर्जुन एरिगेसी किस खेल से संबंधित खिलाड़ी है? और लोकसभा चुनाव 2024 में किस राज्य में सबसे कम मतदान हुआ? परसेंटेज वाइज है ना, सबसे कम मतदान किस राज्य में हुआ लोकसभा चुनाव 2024 में? तीनों क्वेश्चन को ध्यान से नोट कीजिए, कमेंट में आंसर कीजिएगा। सेशन कैसा लगा ये भी बताइए, पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। पीडीएफ Crazy GkTrick के application से ले लेना। फिर मुलाकात करेंगे कल के सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।